समस्कार दोस्तों स्वागत एक बाद फिर से हमारे यूटूब चैनल लेजी क्लासेस में आज की इस वीडियो में बात करें वाले मैस को लेकर के और यह पूरा वीडियो मैस के पर रहेगा कैसे पढ़ने हैं हम सब्जेट को कैसे हंडिल करें जिनको मैस नहीं आती वह क्या करे ठीक है जिनका बेसिक खराब है वह क्या करें यह सारे प्रशन के उत्तर में देने वाला हो एक एक करके इससे पहले चैनल पर पहले बार आया है तो चैनल को आप सब्सक्राइब कर लिजेगा वीडियो को लाइक कर दिए और शेयर कर पाएं किसी एक भाई के साथ शेयर कर द यह सबका जनरली कोशन रहा है ठीक है जो जायर से बात ही इंपॉर्टेंट भी है चाहे आप रेलवेस दे रहे हूं चाहे आप लेकपाल दे रहे हूं यूपी कॉंस्टेबल दे रहे हूं कोई भी एक्जाम दे रहे हूं हर एक में मैस आता ही आता है इसको हैंडल कैसे करना है देखो आज जो competition field है इसमें दो तरह के student होते हैं ठीक है दो तरह के student पहला student वो जो science side से तो उसको ज्यादा math में इतनी problem नहीं होती क्योंकि उसको basic calculation आती है और वो अपने आपको थोड़ा modify करता है और एक होता आर्ट वाले student उनके लिए बस थोड़ी समस्या यह होती है कि उनका basic clear नहीं होता ठीक है factor क्या होता है प्रमे क्या होता है आपर में क्या होता है integers क्या होते होल numbers क्या होते numbers क्या होते हैं ठीक है percentage को break यहीं होती है मैं आपको बता दो लेटर ही बता रहा हो कि बहुत सब्सक्राइब साइंस वाले भी है उनका match इतना week है कि match का cutoff नहीं कलता है ठीक है तो ऐसी बात नहीं यह यूपी आपको पढ़नी कैसे होती है यह सबसे बड़ी चीजी होती है कभी मैस में वह चैप्टर आपको नहीं उठाना जो आपने कभी नहीं उठाया जो आपने कभी पढ़ा नहीं है यदि आप आर्ट्स क्यों हो चाहिए साइंस को मैं दोनों को comment लेके चलना हूं सबसे पहला मैस पड़ें कहीं परीपड़ें हमेशा is trading percentage procurement क्यूं करें कि कौई percentage पांचवी से आपके पास चला रहा है चाहे मैं जितनी हम कठें समझते एक्षुली वैसा होता नहीं एक चीज आपको हम मैं बता जाने को जो आर्ट साइड वालों को एक मतलब एडवांटेज होगा कि भी यह दू को एक चीज बताएं चाहे यहाँ पर साइंस का स्टूडेंट है चाहे यहाँ पर साइंस का वह दूनों ही पोर्शन से अलग है क्योंकि यहाँ पर लॉंग मैथर नहीं लगता है जो साइंस वाले लगाते हैं और आर्ट्स वालों को तो कोई देखते नहीं को वह कोई मैथर नहीं लगाते हैं क्योंकि यह एकदम सफेद पेपर होते और इस पर टीचर को सिखाना है आपका पेपर कंप्रीट ही नहीं हो पाएगा तो आपको शॉर्ट ट्रिक्स सीखनी होगी यहाँ पर सारा काम ट्रिक्स होता है बेक से कॉंसेप्स होता है और कॉंसेप्स बिल्डिंग आप कभी भी कर सकते हैं जैसे आप कॉंसेप्स बिल्डिंग कभी भी डाल सकते हैं एक time and work के वीडियो बनाया और ऐसे LCM SCF की वीडियो बने हुए आप जाके हमारी playlist शेक कर सकते हो तो वहाँ पर मैंने percentage का concept बताया है time and work के थोड़ा से अपर लेवल के question मैंने करवा है पर percentage का एकदम basic से शुरूग गया है percentage हो गया profit and loss हो गया discount हो गया वहाँ पर मैंने एकदम basic से शुरूग किया है और मुझे उमीद है वहाँ से आपको चीज़े एकदम क्या होंगी profit and loss, discount, CI और SI पाँच चैप्टर हो जाएंगे एक topic होता है time and work कहां time and work एक ऐसा topic होता है जिसके द्वारा बहुत सरी topic और clear हो जाते है यदि time and work आप लगाएंगे तो वहाँ पर ratio भी clear हो जाएगा वहाँ पर piping system भी clear हो जाएगा और यदि थोड़ा बहुत यदि धान से और अच्छे concept building होगे तो आप average से भी काम बन सकते हैं यानि average से time and work और time average से average दो नहीं हो सकता है ठीक है बात समझे हो तो time and work दूसा topic होता है जो आपको साई से पढ़ना चाहिए ठीक है जैनली क्या होता है कि हर एक competition में ज्यादा तर artsmatic ही आता है जो एडवांस का portion हो तो वह बहुत कमाता है कभी कभी टिगनोमेटरी पूछी लेता है हाइटन डिस्टेंस पूछ लेता है मेंसरेशन के basic question जैसे बेलन हो गया और शंक हो गया और गोला हो गया ऐसे question नॉर्मल से पूछता है जो फॉर्मलाइब इस होता है तो वह चाहिए science का और arts का दोनों लोग याद करके कर सकते हैं अब आपने का सर इतनी रहमार आपने बत ही पर कोई बुक तो बता ही नहीं है हम कैसे करेंगे क्योंकि teacher ready covid का समय है teacher मिले ना मिले और चैनल पर हम पढ़ते हैं हमें सब्समय नहीं आता तो आप मेरा चैनल प्रिफर कर सकते है नहीं प्रिफर करना चाहते हैं तो आप एक में बोग बता देता हूं वहां से आप सारी चीजी कर लेंगे और लेटरली बताओं उस बुक को मैंने बहुत रगड़ा है यह वह बुक राकिश यादोस्तर की बुक है काफी अच्छी बुक है बहुत पुरानी बुक है मेरे पास यह 2017 का मॉडल है सबसे बड़ी कंडिशन है इस बुक को लगातार लगाना है लगातार यह आपने एक महिने यानि तीस दिन का कॉंसेट रखा चल्य बुक को करना जो भी चैप्टर पढ़ें पहला दूसरा वह को खतम कि युद्ध कर लेना कि आपकी दिम्हाइं में इस कॉंसेट बीडिंग लगातार होती कोश्र अपग्रेट होते रहते हैं डे डे बाई डे डे तो आप चाहे UPSI दे रहे हो चाहे एंटीपीसी दे रहे हो यूपी लेकपाल दे रहे हो कॉंस्टेबल दे रहे हैं किसी भी एक्जाम के प्रिप्रेशन कर रहे हो यह बुक आपके लिए राम भाड़े इस book को आप ले लिजेगा, आप इससे करेगा, मैं इसी book को recommend करता हूँ, बहुत सारी market book है, मतलब मैं गिनाओंगा ना तो इतनी सारी book हैं, मैं मैं किसी को recommend ने करता हूँ, आपकी इच्छा हो तो लिजे, नहीं यदि आप RS अगवाल से पढ़ हैं, यदि आपके लिए वो comfort हैं, तो बिलकुल आप उससे पढ़े हैं, जो math होगा, और improve हो जाएगा, ठीक है, उमीद है, यह math की जो study होगी, वो आपको थोड़ी बहुत समझ में आई होगी, बाकी मुझे पता है, आपके मन में बहुत सारे doubts होँगे, उन doubts को रखने के लिए, नीचे comment section है, आप रख सकते हैं, मैं दीरे-दीरे करके सारे doubts को clear कर दूँगा, ठीक है, मैस्क पे बहुत सारे लोग परिशान थे, classes मैंने शुरू की थी, पर किसी कारवबस मैं अभी classes continue नहीं कर पा रहा हूँ, पर बहुत ही जल्द मैं classes continue करूँगा, और जितना हो सकेगा मुझसे, मैं आपके लिए प्रयास करूँगा, इसलिए चैनल को पहले subscribe पढ़कर रखिये, GS आप पढ़ना चारे, मौल विदीर पढ़ना चारे, कुछ भी पढ़ना चारे, अब चैनल पर जाकर के विजिट कर सकते हैं, लगमत 400 प्लस वीडियो पढ़ी हूँ है, जो आपके लिए helpful है, और free of course पूरी है, चीज़े कोई दिक्कत वाली बात नहीं, इस वीडियो में इ से एक विक्ति को आप शेर कर सकते हैं,